Hello Dosto, आपका मेरी इस वीडियो में स्वागत है। सरकार ने Pradhan Mantri Awas Yojana 2022-23 की नई लिस्ट जारी कर दी है। इस नई लिस्ट में आप अपना नाम ऑनलाइन चेक कर सकते हैं और इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। यदि प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना की नई लिस्ट में आपका नाम आ जाता है तो भारत सरकार आपको घर बनाने के लिए एक लाख बीस हज़ार रुपये की मदद देती है, जो कि चालीस हज़ार रुपये की तीन अलग-अलग किस्तों में दी जाती है। Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin की नई लिस्ट में अपना नाम ऑनलाइन चेक करने और इसको डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप उस पर क्लिक करके डायरेक्ट इस पेज पर आ सकते हैं। यहाँ सबसे पहले आपको इस मेनू बार पर क्लिक करना है। इस मेनू बार में ही आपको आवास सॉफ्ट का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस आवास सॉफ्ट में ही आपको रिपोर्ट का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने एक नया पेज खुल गया है। यहाँ आपको नीचे की तरफ चले आना है। यहाँ आपको एच सोशल ऑडिट रिपोर्ट्स का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको चले आना है। इस एच सोशल ऑडिट रिपोर्ट्स में आपको बेनिफिशरी डिटेल्स पर वेरिफिकेशन का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने एक नया पेज खुल गया है। यहाँ आपको सिलेक्शन फिल्टर का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको आना है। यहाँ सबसे पहले आपको इस पहले बॉक्स पर क्लिक कर देना है और यहाँ से अपने राज्य का चयन कर लेना है। मैं यहाँ से बिहार राज्य का चयन कर लेता हूँ। फिर आपको इस दूसरे बॉक्स पर क्लिक कर देना है और यहाँ से अपनी ज़िला का चयन कर लेना है। मैं यहाँ से भागलपुर ज़िला का चयन कर लेता हूँ। ज़िला का चयन करने के बाद आपको इस तीसरे बॉक्स पर क्लिक कर देना है और यहाँ से अपनी ब्लॉक का चयन कर लेना है। मैं यहाँ से गोपालपुर ब्लॉक का चयन कर लेता हूँ। ब्लॉक का चयन करने के बाद आपको इस चौथे बॉक्स पर क्लिक कर देना है और यहाँ से अपने गांव का चयन कर लेना है। मैं यहाँ से मुकुंदपुर गांव का चयन कर लेता हूँ। इसके बाद आपको इस पांचवें बॉक्स पर क्लिक कर देना है और यहाँ से कोई भी एक फाइनेंशियल ईयर का चयन कर लेना है। मैं यहाँ से 2021-22 का चयन कर लेता हूँ। इसके बाद आपको इस छठे बॉक्स पर क्लिक कर देना है और यहाँ से सबसे ऊपर वाला ऑप्शन Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin का चयन कर लेना है। इसके बाद आपको 61 माइनस नाइन्टी को सॉल्व करके इसका उत्तर यहाँ लिख देना है।
और फिर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करते ही मुकुंदपुर गांव की लिस्ट यहां खुल गई है। इस लिस्ट में आपको अपना नाम चेक कर लेना है और फिर इसको यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। आप इसे यहाँ से एक्सेल या फिर पीडीएफ फॉर्मेट में से किसी एक में डाउनलोड कर सकते हैं। मैं दोनों ही फॉर्मेट को डाउनलोड कर लेता हूँ। पहले मैं एक्सेल फॉर्मेट को डाउनलोड कर लेता हूँ। अब मैं पीडीएफ फॉर्मेट को डाउनलोड कर लेता हूँ। इस तरह से आप अपना नाम Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin की नई लिस्ट में चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में यहीं तक। यदि मेरी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.